डियर स्टूडेंट, आज की ये जो वीडियो है ना, वो बी ए फिफ्थ सेमेस्टर के हिंदी के जो भी छात्र हैं, जिनका सेकेंड पेपर है हिंदी का, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने टॉप लेवल के क्वेश्चन एंड आंसर इंक्लूडेड किए हैं। यदि आपकी परीक्षा कल परसों या फिर आने वाले दिनों में लगी है, यानी कि है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि लगभग प्रश्न इसी वीडियो से आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। यदि मान लीजिए मैं एग्जाम्पल भी आपको प्रस्तुत कर दूँ, ये पचहत्तर नंबर का आपके पेपर होता है, ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में पचहत्तर नंबर का ही पेपर होता है। मान लीजिए आपका पेपर जो हिंदी सेकेंड पेपर है, ठीक है, वो पचहत्तर नंबर का होता तो होगा, तो इस वीडियो से करीब करीब तीस से चालीस नंबर के प्रश्न सिर्फ और सिर्फ सिर्फ इस मात्र एक वीडियो से आएंगे, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। तो चलिए पूरी जानकारी हम आपको देते हैं। जो बी ए फिफ्थ सेमेस्टर, ये बी ए, ठीक है, तृतीय वर्ष का, ठीक है, एक सेमेस्टर है, ठीक है, तृतीय वर्ष में पंचम सेमेस्टर आता है, बी ए पंचम सेमेस्टर, और हिंदी सेकेंड प्रश्न पत्र, यहाँ पर लिखा भी हिंदी और द्वितीय प्रश्न पत्र, ठीक है, यानी सेकेंड प्रश्न पत्र, जिसका नाम है हिंदी का राष्टीय काव्य। जितने भी क्वेश्चन होंगे हिंदी राष्टीय काव्य से जुड़े होंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो में question and answer with PDF पूरा मैं आपको देने वाला हूं। तो चलिए पहले जान लीजिए कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि इस बार आपके एग्जाम में आने वाले हैं। पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का, जो कि आपके महत्वपूर्ण है आप सभी के लिए। लिखा है कि गीतकार प्रदीप का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो आप कहेंगे प्रदीप कौन है, तो ये जो ना वो हिंदी के जो सेकेंड पेपर है उसमें प्रदीप जी का एक आप सभी के सिलेबस में एक लेसन है, ठीक है। तो प्रदीप जी एक बहुत ही फेमस गीतकार हैं और राष्ट्रीय काव्य धारा के कवि भी हैं, ठीक है। तो इनका जो जन्म है कवि प्रदीप जी का, वो छः फरवरी उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को मध्य प्रदेश राज्य के उज्जैन जिले में हुआ था। इनका वास्तविक जो नाम था, ठीक है, इनका वास्तविक नाम रामचंद्र नारायण द्विवेदी था, ठीक है। वैसे ये प्रदीप के नाम से प्रसिद्ध थे, ठीक है। सिंपल से प्रश्न है, देखिए मैं जो जो प्रश्न बताऊंगा ये आपके अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय किसी में भी आ सकते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ हम आपको इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट कराएंगे और बेसिक परिचय बताएंगे, ठीक है। गुलशन बावरा का पूरा नाम क्या है? तो गुलशन बावरा से जुड़ा क्वेश्चन मैंने देखा है कि एक क्वेश्चन जरूर फंसेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, क्योंकि मैंने पूरा सिलेबस और मैंने क्वेश्चन दिए उसमें देखा तो मुझे लगा कि एक प्रश्न जरूर आएगा इनसे जुड़े और आएगा भी। तो गुलशन जी का मूल नाम गुलशन कुमार मेहता था। इन्हें बावरा पगला उपनाम फिल्म वितरक शांत भाई पटेल ने दिया था। कालांतर में यह नाम इतना प्रसिद्ध हुआ, ठीक है, कलाकार में जब इनका नाम इतना प्रसिद्ध हुआ कालांतर में, ठीक है, कि पूरी फिल्म जगत इन्हें इसी नाम से पुकारने लगी। अपनी साहित्यिक सोच एवं समझ के कारण ही गुलशन बावरा फिल्म संगीत से जुड़े थे। उनकी कल्पशीलता ने उन्हें फिल्म जगत के आसमान पर स्थापित कर दिया। यानी कि आप कह सकते हैं कि गुलशन बा, जो बावरा जी हैं ये फिल्मी, ठीक है, फिल्मी और संगीत जगत से जुड़े हुए थे, यानी कि मूवी में भी काम किए हैं और संगीत गाना भी गाए हैं, ठीक है। इन सभी में ये अपना जो है वो प्रसिद्धि इन्होंने जमाई है और फिल्मी दुनिया में। तो इस प्रकार से इनका परिचय लिखेंगे। पूरा नाम यहाँ पर मैंने बता दिया, गुलशन कुमार मेहता था, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया कैफ़ी आजमी को किस पुस्तक पर साहित्यिक अकादमी पुरस्कार मिला है, ठीक है। तो जो कैफ़ी आजमी जो कवि हैं इनको आवरा, ठीक है, सॉरी आवारा ठीक है, फिजदे पर एक रचना है जिसका नाम है आवारा फिजदे पर इन्हें ना साहित्यिक अकादमी पुरस्कार एवं सोवियत, ठीक है, सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड से सम्मानित किया गया, ठीक है। एक अवार्ड होता है जिसका नाम है अकादमी, ठीक है, साहित्यिक अकादमी पुरस्कार, और दूसरा है सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड। ये सब हिंदी के साहित्य में ज़्यादा चलते हैं, इसमें अवार्ड जो दिए जाते हैं इन्हीं नाम से प्रसिद्ध हैं, ठीक है। ये अगला भैया प्रश्न है कि श्याम नारायण पांडे का जन्म कब और कहाँ हुआ था। श्याम नारायण पांडे से जुड़ा भी एक क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को मिल सकता है, तो ध्यान से सुन लीजिए। बेसिक परिचय, श्याम नारायण पांडे जी का जो जन्म है वो कब हुआ था? 1907 में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? आजमगढ़ में हुआ था, या फिर आप लोग लिख देंगे कि उत्तर प्रदेश में हुआ था, ठीक है, तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि द्वारिका प्रसाद महेश्वरी का जन्म एवं रचना क्रम पर प्रकाश डालिए। तो द्वारिका प्रसाद जी जो हैं ये आपके जो हिंदी का सेकेंड पेपर है इसमें इनका सिलेबस है, ठीक है। तो इनका सिलेबस है तो इनसे जुड़ा क्वेश्चन परीक्षा में आ सकता है। तो वही कह रहा है कि इनका जीवन और परिचय बताइए और इनकी जो रचनाएं रची हैं उसके बारे में भी थोड़ा परिचय दीजिए। तो बेसिक सा परिचय इनका याद रखेंगे, इनका जो जन्म है वो एक दिसंबर, ठीक है, 1916 ईस्वी को आगरा के रोहता में हुआ था, ठीक है। आप लिख देंगे कि आगरा में हुआ था, ठीक। बस इनकी संपूर्ण जो शिक्षा है वो आगरा में हुई, यानी कि जो इन्होंने अपनी पढ़ाई की है, ठीक है, वो पूरी की पूरी आगरा में ही की है, ठीक है। आगरा उत्तर प्रदेश में पड़ता, आप सभी जानते हैं। इन्होंने बाल साहित्य पर 26 पुस्तकें लिखी हैं। बाल साहित्य का मतलब कि छोटे बच्चे जो होते हैं, एक तरीके से कह सकते हैं, या फिर देखिए बाल साहित्य से तो यही साबित होता है कि छोटे जो रचनाएं हैं बाल, यानी कि जो बच्चों के लिए एक तरीके से बोल सकते हैं। हालांकि बाल का मतलब बच्चे ही नहीं होता, बाल का मतलब कि एक तरीके से बोल सकते हैं कि बेसिक जो, ठीक है, पहली साहित्यिक जो रचनाएं हैं, इन्होंने 27 पुस्तकें लिखी हैं। बताइए सत्ताईस पुस्तक, सॉरी छब्बीस पुस्तकें, छब्बीस पुस्तकें बहुत हुई ना, आज के समय में एक लिखना <laughs> इम्पॉसिबल है। यहाँ पर इन्होंने 26 पुस्तकें लिखी हैं, जिसके कारण ये बच्चों के गांधी भी कहलाए। हाँ, बच्चे के, यानी कि बच्चों के लिए उन्होंने 26 पुस्तकें लिखी हैं, ठीक है, बच्चों के हित में, इसलिए इन्हें बच्चों का गांधी भी कहा गया है। इनकी अधिकांश रचनाएं देश प्रेम, यानी कि भाई आप पढ़ के आ रहे हैं, राष्ट्रीय काव्य से जुड़े क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, तो ये सब राष्ट्रीय काव्य धारा के कवि हैं, यानी कि जो देश के हित में रचनाएं रची हैं, ठीक है, देश को आ, एक अच्छे नज़रिए पे लोग देख सके इस प्रकार की रचनाएं लिखी हैं। इस इससे साबित होता है कि द्वारिका प्रसाद महेश्वरी एक देश प्रेमी हैं और साथ साथ में राष्ट्रीय कवि भी हैं, ठीक है। तो देश प्रेम, वीरता, इन सब पर इन्होंने रचनाएं रची हैं। तो बेसिक परिचय हो गया, बाकी आप और पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि उठो धरो के अमर सपूत का सारांश लिखिए, ठीक है। उठो धरा के, सॉरी सॉरी एक मिनट, उठो धरा के अमर सपूतों, एक पंक्ति है आपके लेसन में, तो इसका सारांश लिखना। तो चलिए जान लेते हैं, हो सकता है प्रश्न परीक्षा में फंस जाए, मैं गारंटी नहीं ले रहा हूँ इस प्रश्न की, लेकिन कुछ उम्मीद जताई जा रही है। तो ये कविता की राष्ट्रवादी भावनाओं की अभिव्यक्त है, जहाँ कवि देश के नौ युवक जो हैं उनका आह्वान करता है। देश का नवनिर्माण युवकों के जोत जो जोश है, उत्साह है तथा नव चेतना से संपन्न हो सकता है। कवि भारत के नव युवक से नव युग के निर्माण की बात करते हुए कहता है कि उत्साहहीन लोगों के जीवन में नई चेतना, नव उत्साह, नव प्राण भर दो, नया सवेरा, नई बात है, नई किरण है। ये तात्पर्य देश की स्वतंत्रता से है। आज़ाद भारत हमारे लिए नई चुनौतियाँ लाया है, जिनसे हमें तभी पार पा, पा सकते हैं जब तन मन धन से इसमें हम नवनिर्माण के लिए संकलित रहेंगे। ये प्रश्न जो है ना पिछली वीडियो में भी मैंने बता रखा है और ये प्रश्न आने की उम्मीद है। मतलब कि उठो धर्म मतलब कह रहा है कि जो देश के नवयुवक हैं, ठीक है, जो नवनिर्माण के लिए देश के युवक हैं, ठीक है, वो सभी उठो और देश उत्साह से उठो, जोश जोश से मतलब कि जोश से उठो, उत्साह से उठो। और नव चेतना का मतलब हो गया कि नई सोच से, नई जिज्ञासा जिज्ञासा के साथ उठो, ठीक है। और कब कहता है कि नव युवक जो है वो नव युग के युग के निर्माण की बात करते हुए उत्साहपूर्वक नई चेतना लाएं और अपने देश के लिए एक तरीके से एक मतलब कि अपने देश की स्वतंत्रता के लिए, अपने देश के हित के लिए पूरी तरह खड़े रहें और तन धन, ठीक है, तन मन धन से ये जो देश है इसके नव निर्माण मतलब और भी अच्छे पे इसका निर्माण हो सके और अच्छे पे उन्नत कर सके, उसके संकल्पित हो, यानी कि उसके लिए संकल्प ना ले, ठीक है। तो ये पंक्ति यही कह रही है। अगला प्रश्न है कि जो हमारे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं, ठीक है, इनका उपनाम को सर्व, ठीक है, निराला जी जी की जो उपनाम को सर्वाधिक ख्यात किस पत्र से मिली है? तो मतवाला से इनको उपनाम जो इनका सर्वाधिक विख्यात हुआ, लोगों ने जाना है, वो मतवाला नामक रचना से ये प्रसिद्ध हुई है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि कभी कुछ ऐसी तान सुनाओ किसकी रचना है? एक रचना जिसका नाम है कभी कुछ ऐसी कुछ ऐसी तान सुनाओ, तो वो है बालकृष्ण शर्मा नवीन जी की। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, एक प्रश्न मुझे लग रहा है कि इस बार अटल बिहारी वाजपेयी जी से जुड़ा आएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। अटल बिहारी वाजपेयी की राजनीतिक जीवन पर टिप्पणी लिखी। तो अटल बिहारी वाजपेयी जी राजनीतिक जीवन, संघर्ष एवं उपलब्धियां कुछ इस प्रकार हैं। अटल बिहारी वाजपेयी की राजनीतिक जीवन और संघर्ष को संक्षेप में इस प्रकार कुछ हम आपको दिख मतलब बताएंगे, ध्यान से सुनेंगे कि वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ तिहत्तर तक वह, ठीक है, उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं। ध्यान से सुनेंगे, उन्नीस सौ से उन्नीस सौ तिहत्तर तक ये राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं भारत के। वे अट्ठारह बार, सॉरी, आठ बार लोकसभा के और राज्यसभा के दो बार सदस्य रहे, यानी कि आठ बार लोकसभा के मेंबर्स रहे और दो बार, ठीक है, राज्यसभा के, ठीक है। मोरारजी देसाई की सरकार में वर्ष 1977 से उन्नीस तक विदेश मंत्री रहे हैं। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष पद का दायित्व भी संभाला है, ठीक है, जो बीजेपी के नाम से आज बहुत ही पॉपुलर है। तो इस प्रकार से बेसिक परिचय लिखेंगे। मातृवंदना का भावार्थ प्रस्तुत कीजिए, प्रस्तुत है, आप पढ़ लेंगे, कोई इतना हार्ड लेवल का नहीं है। बालकृष्ण शर्मा जी से भी जुड़ा क्वेश्चन फंस सकता है। तो बालकृष्ण शर्मा जी जो है ना, ये द्विवेदी युग के समाद्रुत कवि, पत्रकार और स्वतंत्रता सेनानी पंडित बालकृष्ण शर्मा नवीन का जो जन्म है वो 8 सितंबर अठारह सौ सत्तानबे को ग्वालियर राज्य के भयाना नामक ग्राम में हुआ था। मतलब द्विवेदी युग के बहुत ही पॉपुलर कवि हैं, पत्रकार भी रहे हैं, स्वतंत्रता सेनानी में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो इनका जो जन्म है वो 8 दिसंबर अट्ठारह सौ कब हुआ था, सत्तानबे को ग्वालियर में हुआ था, ठीक है। और ये बहुत ही पॉपुलर कवि साबित हुए और उन्नीस सौ सत्रह में स्कूली शिक्षा पूरी कर गणेश शंकर विद्यार्थी के कानपुर आश्रम में रहकर कॉलेज की पढ़ाई कर रहे थे, ठीक है। और 1920 में गांधी जी की सत्याग्रह आंदोलन के जब उनका आंदोलन शुरू हुआ, ठीक है, उनमें इन्होंने पढ़ाई छोड़कर देश के व्यवहारिक राजनीति में शामिल हो गए। यानी कि जब सत्याग्रह आंदोलन 1920 में गांधी जी ने शुरू किया था, तब इन्होंने जो अपनी पढ़ाई वढ़ाई छोड़कर देश के हित में, देश की व्यवहारिक राजनीति में शामिल हो गए थे, ठीक है। और जीवन के पूरे दिनों में इन्होंने राजनीति से नाता बना रखा है और बनाया। तो इस प्रकार छोटा सा परिचय लिखेंगे। और अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण आप लोगों के समक्ष साबित होने जा रहा है कि राष्ट्रीय काव्य धारा के प्रमुख कवि, यानी कि जो राष्ट्रीय काव्य धारा के प्रमुख कवि हैं वो कौन-कौन से, उनके नाम बताना है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए एक एक करके सुनिए, कम से कम छः आपको तैयार कर लेना है, कम से कम, ठीक है, ओके। तो नंबर एक पे लिखेंगे, ध्यान से सुनेंगे, नंबर एक पे लिखेंगे रामधारी सिंह दिनकर, ओके, नोट करिए न, राम रामधारी सिंह दिनकर नंबर एक पे। दो नंबर पे लिखेंगे श्याम नारायण पांडे, ठीक। तीन नंबर पे लिखेंगे सोहन लाल द्विवेदी जी। चार नंबर पे लिखेंगे सुभद्रा कुमारी चौहान। पाँच नंबर पे लिखेंगे माखन लाल चतुर्वेदी। नंबर छः पे लिखेंगे, ठीक है, नंबर छः पे लिखेंगे बालकृष्ण शर्मा नवीन, ठीक है। ये प्रमुख, हालांकि बहुत सारे हैं राष्ट्रीय काव्य धारा के प्रमुख कवि, लेकिन आप छः तैयार कर लीजिएगा क्योंकि ज़्यादातर परीक्षा में चार आता है या फिर छः आता है, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं आएगा, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छायावाद की प्रमुख प्रवृत्तियाँ, छायावाद युग जो है उसकी कुछ प्रमुख विशेषताएं या फिर प्रवृत्तियाँ, कभी-कभी प्रवृत्ति आता है, कभी-कभी कहा जाता है कि विशेषताएं बताइए, तो दोनों का मतलब एक ही होता है, लेकिन ठीक है। तो पहले जो विशेषता यानी कि जो पहले प्रवृत्ति वो सौंदर्य की भावना, यानी कि उसमें सुंदरता की भावना मतलब सुंदरता के बारे में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया, प्रेम भावना का वर्णन किया गया है, ठीक है। और मानवतावादी दृष्टिकोण से, यानी कि मानव के हित में, मतलब कि इंसान के अंदर मानवता होनी चाहिए, अगर कोई इंसान गरीब है तो उसकी हेल्प करनी चाहिए, किसी के पास समस्या है तो थोड़ी बहुत जो हो सके वो हेल्प करनी, मानवता होनी चाहिए, ठीक है, और अच्छे से बात करनी चाहिए। प्रकृति के रहस्य रूपों की रचना, यानी कि प्रकृति के बहुत सारे रूप हैं उनके बारे में रचना, ये सब उसमें किया गया। कमनीय कल्पना की गई है, रहस्य भावना, ठीक है, दार्शनिक चिंतन, संगीतात्मकता, ये सब जो है ना वो छायावाद की जो रचनाएं हैं ना उसमें ये सब देखने को मिलता है, ठीक है। छायावाद की जो कवि हैं जिन्होंने रचनाएं रची हैं, ठीक है, उन रचनाओं में ये सब चीज़ें, ये विशेषताएं देखने को मिली, इसलिए ये विशेषताएं याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि पुष्प की अभिलाषा कविता के रचनाकार कौन है? तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे माखनलाल चतुर्वेदी। सुभद्रा कुमारी चौहान से जुड़ा एक, एक क्वेश्चन तो पक्का हंड्रेड परसेंट तय है कि आएगा ही आएगा, तो ध्यान से सुन लीजिए। सुभद्रा कुमारी चौहान का जो जन्म है वो आ, कब हुआ था, ये क्वेश्चन कह रहा, तो ध्यान से सुनेंगे उत्तर। काव्य सेनानी और स्वतंत्र, ठीक है, स्वतंत्र कोकिला जैसे उपनामों से विख्यात, यानी कि इनके बहुत सारे नाम हैं सुभद्रा कुमारी चौहान के। इनका जन्म जो है ना वो 16 अगस्त 1904 ईस्वी को नाग पंचमी के दिन प्रयागराज इलाहाबाद के निकट निहालपुर गांव में हुआ था। इस बात को ध्यान रखेंगे, इतना याद रखेंगे कि इनका जन्म हुए, अगर प्रश्न आएगा तो लिख देंगे कि 16 अगस्त 1904 को, ठीक है, नाग पंचमी के दिन लिखें या नहीं लिखें, बस इतना लिख देंगे कि प्रयागराज में हुआ था, ठीक है, इतना परिचय लिख देंगे तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। इनकी जो आप लोगों के सिलेबस में, जो आपके पाठ्यक्रम में ए, कुछ रचनाएं हैं उनमें संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए भी आ सकता है, तो संदर्भ सहित व्याख्या वाला पोर्शन आप अपने क्वेश्चन बैंक फिर से कवर करिए, वो हम आपको नहीं कवर करा पाएंगे क्योंकि उसमें क्या होता है ना कि उसमें ये संभवता नहीं कि कौन सा पैराग्राफ, कौन सा पद्यांश आपकी परीक्षा में संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए आ जाए, ठीक है। लेकिन जो क्वेश्चन होते हैं उनकी उम्मीदें होती हैं, उनकी पूरी ज़्यादातर उम्मीदें होती हैं कि ये प्रश्न आएंगे ही आएंगे, इसलिए संभवता होती है तो हम आपको जानकारी दे देते हैं क्वेश्चन और आंसर की, ओके। तो आप वो कवर कर लीजिएगा। हालांकि पंद्रह पंद्रह नंबर, दस से पंद्रह नंबर का संदर्भ सहित व्याख्या के लिए आता है, ठीक है। बाकी आप टेंशन लेने वाली बात नहीं, जो आएगा वो लिख दीजिएगा, लेकिन लिख कर ज़रूर आएगा, ठीक है। कॉपी को छोड़ कर मत आइएगा, आपको पद्यांश दिया जाएगा उसी को उतार दीजिएगा, उसमें थोड़ा बना बना के लिख दीजिएगा, लेकिन लिख कर जरूर आइएगा। अगला प्रश्न है कि भैया जयशंकर प्रसाद जी जो हैं, प्रसाद बोल रहा है लेकिन जयशंकर प्रसाद जी हैं, ठीक है, इनके काव्य यानी कि जो रचनाएं हैं, ठीक है, यानी जो कविताएं हैं, संसार पर प्रकाश डालिए, ठीक है, इनकी जो रचनाएं हैं उनके बारे में लिखिए। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसके बारे में भी जानेंगे। और जयशंकर प्रसाद जी से जुड़े आपकी परीक्षा में करीब करीब दो से तीन प्रश्न संभवतः आएंगे ही आएंगे, दो तो पक्का ही है, ठीक है। वो लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय में ज़्यादातर आते हैं। तो यदि और ध्रुव स्वामिनी इनकी प्रसिद्ध रचना है, फिर जुड़ा तो आएगा ही आएगा क्वेश्चन। यदि जयशंकर प्रसाद की जो रचनाएं हैं, काव्य कृतियाँ, ठीक है, इनके समग्र विकास को तीन चरणों में विभाजित करें तो पाएंगे कि चित्राधार, कानन कुसुम, महाराणा का महत्व, करुणालय, प्रेम पथिक एवं झरना पहले चरण में आती हैं। यानी कि इनकी कुछ रचनाएं हैं जो अलग-अलग चरणों में डिवाइड हैं, जिनमें कुल तीन चरण बताए गए हैं। तो पहले चरण में इनकी कुछ रचनाएं हैं जैसे कि कानन कुसुम, महाराणा का महत्व, करुणालय, ठीक, प्रेम पथिक, झरना, ठीक है, ये सब चरण में डिवाइड किया। पहले प्रथम चरण में ये ये सब आ जाएगा, ठीक है। तथा जो आपका ये ए, मतलब कि अगला है कामायनी तीसरे चरण में लिखी गई है, ओके। इनकी प्रसिद्ध रचना है कामायनी है, ठीक है। और इनकी एक और रचना है जो कि आप सभी को बहुत ही अच्छे से पता होगी, ठीक है, कौन सी बताइए कमेंट सेक्शन में। इनकी एक रचना है जिसका नाम है, ठीक है, ध्रुव स्वामिनी, ठीक है, ध्रुव स्वामिनी भी बहुत पॉपुलर हुई है, ओके। तो इस प्रकार बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ये जो भाई प्रथम चरण में ये आ गई, उसके बाद जो तीसरा चरण है उसमें कामायनी आ गई, ठीक है। और चित्राधार में ब्रज भाषा की कविताएं भी संकलित, यानी कि कुछ कविताएं हैं ना इनकी वो ब्रज भाषा में भी प्रकाशित हुई हैं, ठीक है। तो इस प्रकार परिचय लिखेंगे, बाकी आपके समझते आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा, टाइम वेस्ट ना हो इसलिए हम आपको यहीं पर इतना बेसिक बता दिए ताकि आप समझ गए होंगे। आप फिफ्थ सेमेस्टर के हैं, थर्ड ईयर में तो इतना एक्सपर्ट हैं ही, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि निराला, निराला का पूरा नाम है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, तो इनका जीवन परिचय बताना है। प्रश्न आ मतलब कि ये प्रश्न आ सकता है जीवन परिचय से जुड़ा, हालांकि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा। उत्तर लिखना है कि डॉक्टर रामविलास शर्मा के अनुसार जो निराला जी का जन्म माना जाता है, ठीक है, वो कुछ माघ शुक्ल ग्यारह संवत, ठीक है, ठीक, तो ग्यारह संवत और 1955 तदनुसार 19 फरवरी अट्ठारह सौ निन्यानबे को राम सहाय तिवारी के घर में हुआ था। लेकिन आपको ये सब फालतू की चीज़ें नहीं लिखनी, आपको ये लिख देना कि निराले जी का जो जन्म है वो डॉक्टर रामविलास शर्मा के अनुसार उनतीस फरवरी अट्ठारह सौ निन्यानबे को हुआ था, ठीक है। और इसमें आगे लिखा कि साठवें वादी आलोचक आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी के अनुसार, यानी कि कुल मिला के यहाँ पर अलग-अलग जो कवि हैं वो अलग-अलग इनका जन्म डेट और अलग-अलग स्थान मानते हैं। बाकी आप लोग यहाँ पर देख लीजिए, पूरा का पूरा डिटेल है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि द्विवेदी युग के काव्य की विशेषता, यानी कि द्विवेदी युग की जो रचनाएं थी, ठीक है, चाहे जो भी रचना हो उसमें क्या विशेषता है, क्या प्रवृत्तियाँ थी, मतलब कुछ क्या विशेषता, तो उसमें क्या होता था, नंबर एक विशेषता थी वर्णन प्राधान्य था, यानी किसी चीज़ को वर्णन करके पूरा डिटेल में बताया जाता था, ठीक है, ये विशेषता थी। दूसरी, अतीत गैरों का बखान होता था, ठीक है, यानी कि बखान का मतलब उसका बहुत ज़्यादा वाह वाह ही होता था, ठीक है। और दूसरा नंबर है आदर्शवादिता थी, ठीक है, मतलब कि जिसको बोलते हैं आइडियल, ठीक है, ये थी। देश प्रेम, यानी कि द्विवेदी की जो भी रचनाएं थी उसमें देश प्रेम देखने को मिलता था, ठीक है, देश से संबंधित रचनाएं हुआ करती हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया हरि औध का जन्म कहाँ हुआ था? तो हरि औध एक प्रमुख कवि हैं और इनका जो जन्म है वो 15 अप्रैल 1865 को हुआ था, ठीक है, उत्तर प्रदेश में। बाकी आप जनपद भी लिख सकते हैं, बाकी डिटेल। और हरि औध जी किस युग के कवि थे? तो याद रखेंगे हरि औध जी द्विवेदी युग के प्रतिनिधि कवि थे। हरि औध की दो प्रमुख महाकाव्य, पहला है प्रिय प्रवास, दूसरा है वैदेही वनवास। याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। हरि औध दूसरे जुड़ा एक दो प्रश्न देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि हरि औध जी की प्रमुख काव्य संग्रहों के नाम लिखिए। तो कुछ इनके काव्य संग्रह हैं, पढ़ लीजिए, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि छायावाद की उत्पत्ति और विकास पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, पर प्रकाश डालिए। तो छायावाद की उत्पत्ति कैसे हुई, फिर उसका इसका धीरे धीरे विकास कैसे हुआ, उसके बारे में पूरा उत्तर यहाँ पर है, पढ़ लीजिएगा। महत्वपूर्ण प्रश्न है। शॉर्ट टाइम के होने के कारण ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप सभी की परीक्षाएं कल परसों में लगी हुई हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि छायावाद के चार स्तंभ का क्या अर्थ है? तो छायावाद के चार स्तंभ का मतलब ये है हुआ कि छायावाद के कुछ प्रमुख चार कवि हैं, ठीक है, वो छायावाद के एक तरीके के खंभे के समान है, ठीक है, अगर वो ना हो तो छायावाद एक तरीके से ना के बराबर है। तो वहाँ पर स्तंभ के समान चार प्रमुख कवि हैं, जिनमें से पहले नंबर पे हैं जयशंकर प्रसाद जी, दूसरे नंबर पर हैं सुमित्रा नंदन पंत जी, तीसरे नंबर पे हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी और पाँच नंबर चार नंबर पे है महादेवी वर्मा जी, ठीक है। तो ये हैं चार प्रमुख स्तंभ। कई बार प्रश्न ये परीक्षा में रिपीटेड है तो ध्यान रखेंगे। छायावाद के वृहत्रिया कवियों के नाम लिखिए, तो ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। अगला महत्वपूर्ण है कि भैया क्वेश्चन कह रहा है कि छायावाद के प्रमुख कवि का नाम लिखिए और उन कवियों के एक एक रचनाओं या फिर दो दो रचनाओं के नाम लिखिए। तो छायावाद के प्रमुख कवि हैं जयशंकर प्रसाद जी हैं, सुमित्रा नंदन पंत जी हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं, डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी हैं, ठीक है, बात को ध्यान रखेंगे। तो जयशंकर प्रसाद जी की जो रचना है वो झरना आंसू लहर कामायनी है। सुमित्रा नंदन पंत जी की जो रचना है वो, ठीक है, ग्रंथ वीणा पल्लव है, ठीक है, ओके। और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की परिमल गीतिका है, ओके। इसी तरह सभी कवि की और उसके सामने रचनाएं लिखी हैं, देख लीजिए, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न तैयार कर लीजिएगा। काव्य काल की कुछ विशेषताएं, ये क्वेश्चन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ओके। गुरु गोविंद जी से जुड़ा क्वेश्चन आएगा तो आप पढ़ लेंगे, ठीक है, एक क्वेश्चन आएगा बस, अतले उत्तरे में आता है ज़्यादातर।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतेंदु युग के दो कवियों के नाम लिखिए। तो भारतेंदु युग के दो प्रमुख कवि हैं प्रताप नारायण मिश्र जी और भारतेंदु हरिश्चंद्र जी। भारतेंदु युग की कविता की विशेषताएं, ठीक है, तो यहाँ पर भारतेंदु युग की जो मतलब कि विशेषताएं हैं उसमें राष्ट्रीयता यानी कि देश प्रेम से संबंधित कहानियाँ होती थी, ठीक है। एक तरीके से उसमें संदेश निहित होता था, ठीक है, कि भाई इसमें ये मैसेज जा रहा है ताकि आप लोग समझें, देश को अच्छे से समझें और देश के प्रति हमेशा खड़े रहें, ठीक है, देश के हित में बातें करें। और अगला प्रश्न है कि द्विवेदी के प्रमुख कवि, तो द्विवेदी के प्रमुख कवि हैं, याद रखेंगे मैथिली शरण गुप्त जी हैं, अयोध्या सिंह हरिऔध जी हैं, राम नरेश त्रिपाठी जी हैं, श्रीधर पाठक जी हैं, मुकुटधर पांडे जी हैं। ये हैं द्विवेदी युग के प्रमुख कवि। परीक्षा में आएगा तो चार आएगा या फिर छः आएगा, तो यहाँ पर छः से ज़्यादा भी दिए हैं कवि के नाम, तो तैयार कर लीजिएगा, हेल्पफुल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि आदिकाल को विद्वानों ने किन किन नामों से पुकारा है। तो आदिकाल बहुत ही पॉपुलर काल है और इस युग को बहुत सारे जो हमारे रचनाकार हैं, कवि हैं, लेखक हैं, वो अलग-अलग मानते हैं, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल की बात करें तो रामचंद्र शुक्ल जी ने आदिकाल को वीर गाथा के ना, काल के नाम से प्रसिद्धि मिली है, ठीक है। फिर से सुनते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बारह रचनाओं के आधार के रूप में प्रस्तुत करते हुए वीर गाथा काल नाम स्वीकार किया है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। और एक विद्वान है जिनका नाम है ग्रियर्सन, इन्होंने चरण काल कहा है आदिकाल को ही, ठीक है। और जो कुछ मिश्र लोग थे उन्होंने प्रारंभिक काल कहा है और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी और डॉक्टर रसाल ने इसे आदिकाल की उपाधि दी है, ठीक है। तो फिर तरह राम कुमार वर्मा जी ने संधि काल कहा है एवं चरण काल, यानी कि अलग-अलग कवि के अनुसार अलग-अलग इसके काल के नाम बताए गए। फिर आप पढ़ लेंगे, बहुत ही हेल्पफुल क्वेश्चन है, परीक्षा में लगातार कई बार रिपीटेड है, तो अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। हिंदी का पहला कवि कौन सा, आपके समस्त प्रस्तुत है, पढ़ लीजिएगा। तो हिंदी का पहला कवि कौन है, चंद्रबरदाई हिंदी के पहले कवि माने जाते हैं तथा इनके द्वारा लिखा गया ग्रंथ पृथ्वीराज रासो हिंदी का प्रथम महाकाव्य है। तो प्रथम महाकाव्य है पृथ्वीराज रासो और पहले कवि हैं चंद्रबरदाई, ठीक है, ओके। आलाखंड के रचयिता पढ़ लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। रीतकाल की कविता की विशेषताएं पढ़ लीजिएगा और कवियों के नाम पढ़ लीजिएगा, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। रीतकाल के कवि घनानंद, बोधा ठाकुर, मतीराम, सेनापति, ये केशवदास जी, बिहारी जी, ये सब रीतकाल के प्रमुख कवि हैं। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी कुछ क्वेश्चन अन्य भी हैं जो कि आपको लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय में देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आप इनसे भी अपने मतलब कि ये सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें उत्तर नहीं शामिल है, तो इसमें क्वेश्चन है और इन क्वेश्चनों को अगर आपके पास समय है तो इनका सबका उत्तर आप तैयार कर लेंगे तो हेल्प मिल जाएगी। मैं गारंटी दे रहा हूँ कि यदि जो मैंने क्वेश्चन आंसर बताए उनको तैयार कर लेंगे और ये जो सिर्फ सिर्फ क्वेश्चन है इनका उत्तर आप ढूंढ के सीरीज से क्वेश्चन बैंक पे इंटरनेट पे पढ़ लेंगे तो आप पचहत्तर में से पचहत्तर ला सकते हैं, इस बात की हम गारंटी दे रहे हैं। पचहत्तर में से पचहत्तर भी ला सकते हैं, क्योंकि इन्हीं प्रश्नों में से आपकी परीक्षा में प्रश्न आएंगे ही आएंगे, ठीक है। और इस पीडीएफ को हम Telegram व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे, तो वहाँ पे डाउनलोड कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।